दोस्तों नमस्कार, इस वीडियो में हम आपको IFMS Mptreasury Ka Password किस तरह से बनाया जाता है बताऊंगा, साथ ही बैड क्रेडेंशियल एरर ठीक करना भी बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं mptreasury.gov.in पर क्लिक कर रहा हूँ। ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगी। लिंक पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इसे मैं जूम कर रहा हूँ। दोस्तों यूजर आईडी के सामने एम्प्लॉय कोड यूनिक कोड डालना है, यहाँ कैप्चा डालना है, नीचे फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने यूजर आईडी के सामने एम्प्लॉय कोड यूनिक कोड डाल दिया है, यहाँ कैप्चा डाल दिया है और अब मैं फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इसे मैं जूम कर रहा हूँ। प्लीज सिलेक्ट लैंग्वेज के नीचे मैंने इंग्लिश भाषा का सिलेक्शन कर लिया है। यूजर आईडी के सामने यूनिक कोड एम्प्लॉय कोड डाल दिया है और अब मैं सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर ओके पर क्लिक करूंगा। ओके पर क्लिक करने पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। मैं इसे जूम कर रहा हूँ। यहाँ आपके मोबाइल नंबर का आखिरी चार अंक दिखाई दे रहा है। इसी नंबर पर ओटीपी आई होगी, वो यहाँ पर डालेंगे और वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इसे मैं जूम कर रहा हूँ। तो दोस्तों हमें वन टाइम पासवर्ड मिल चुका है। इसका मैं स्क्रीनशॉट ले लूंगा या कहीं लिख के रख लूंगा और ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। ओके के ऑप्शन पर क्लिक करते ही हम इस पेज पर आ जाएंगे। इसे हम जूम कर रहे हैं। दोस्तों यूजर आईडी के सामने एम्प्लॉय कोड यूनिक कोड डाल दिया हूं और पासवर्ड के सामने हमने जिस पासवर्ड का स्क्रीनशॉट लिया था उसे डाल दिया हूं, कैप्चा डाल दिया हूं और अब मैं लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूं। लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इसे मैं जूम कर रहा हूं। तो दोस्तों यहाँ पर ओल्ड पासवर्ड के सामने मैंने जिस पासवर्ड का स्क्रीनशॉट लिया था वो यहाँ पर डाल दिया हूँ। नीचे न्यू पासवर्ड के सामने हमने पासवर्ड बना लिया है वो डाल दिया हूँ। नीचे कंफर्म न्यू पासवर्ड के सामने हमने उसी पासवर्ड को दोबारा डाल दिया है और अब सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। दोस्तों पासवर्ड किस तरह से बनाया जाता है उदाहरण स्वरूप स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूं। सेव के ऑप्शन पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इसे मैं जूम कर रहा हूं। दोस्तों हमें यहाँ लॉग आउट पर क्लिक करना है। लॉग आउट पर क्लिक करने के बाद हमें mptreasury.gov.in पर एक बार फिर से क्लिक करना है। तो दोस्तों यूजर आईडी के सामने एम्प्लॉय कोड यूनिक कोड डाल दिया हूं। नीचे पासवर्ड के सामने हमने जो नया पासवर्ड बनाया था वो डाल दिया हूं। यहाँ कैप्चा डाल दिया हूं और अब मैं लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूं।
यहाँ मैं H R M I S home के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। H R M I S home के ऑप्शन पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इसे मैं जूम कर रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। हमें रिपोर्ट के फोल्डर में जाना है और यहाँ से हम मासिक वेतन पर्ची निकाल सकते हैं और यहाँ से हम वार्षिक वेतन पर्ची निकाल सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप मासिक वेतन पर्ची और वार्षिक वेतन पर्ची निकाल सकते हैं। पुलिस के काम की वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।